हेलो दोस्तों, welcome to PW only IAS। Date है आज की 6 अप्रैल 2023 एंड आप सभी का स्वागत है आज के प्रीलिम बूस्टर न्यूज़ डिस्कशन के अंदर। आप यहाँ पर आज की न्यूज़पेपर देख सकते हो, द हिंदू के अंदर कुछ बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं, इन सभी को आज हम डिस्कस करेंगे। सिमिलरली Indian Express के अंदर भी कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं, उनको भी आज हम समझने की कोशिश करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आगे बढ़ें उससे पहले एक छोटे से इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ मैं शेयर करना चाहता हूँ। देखिए, जो भी आप में से स्टूडेंट्स 2024-25 के लिए तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए हमारी टीम की तरफ से लॉन्च किया गया है यूपीएससी फाउंडेशन कोर्स 2024-25 बेस्ड ऑन सीटीआर मॉडल। अब ये बहुत ही मॉडल इनोवेटिव है, जहां पर यूपीएससी की जो चेंजिंग रिक्वायरमेंट्स हैं उस हिसाब से यहाँ पर चीज़ों को अलाइन किया गया है ताकि आपकी प्रिपरेशन और भी बेहतर हो पाए, राइट। आपका प्रीलिम्स हो गया, मेंस हो गया, इंटरव्यू हो गया, ये सारे कंपोनेंट्स यहाँ पे कवर्ड हैं। एट द सेम टाइम यहाँ पे बहुत सारे इनोवेटिव फीचर्स हैं जो आपको लंबे टाइम तक चीज़ें रिटेन करने में और एग्जाम के अंदर अच्छा स्कोर करने के अंदर बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। तो ये जो बैच, पर्टिकुलर बैच है ये 23 अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है, तो डेट को आप ध्यान रखिए और अगर आपके कोई भी डाउट्स हो तो आप हमें इन पर्टिकुलर नंबर्स पे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो। ये जैसा मैं आपको बता रहा था ना, कुछ इनोवेटिव फीचर्स जैसे डाउट सॉल्वर मित्रा हो गया, जीएस क्लास हो गया, कंसेप्चुअल आपका स्मार्ट शीट ट्रैकर जो आपको हेल्प करता रहेगा कि कैसे आप कहाँ पर थे, कितना आपने इंप्रूव किया, इस तरह से सारे यहाँ पे इनोवेटिव फीचर्स आप यहाँ पे देख सकते हो। ठीक है, तो मेक श्योर कि आप इन नंबर्स पे कॉल कीजिए एंड कहीं ना कहीं इस पर्टिकुलर कोर्स के अंदर एनरोल करके अपनी प्रिपरेशन को बेहतर बनाइए, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखो, कल मैंने आपको होमवर्क दिया था कामचटका पेनिनसुला के बारे में। अब देखिए, काफी वजह से न्यूज में रहा है, पिछले साल भी न्यूज में रहा है और अभी रिसेंटली भी न्यूज में रहा है। क्यों? देखो, अभी रिसेंटली तो इसलिए था क्योंकि जो, अ, आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि 6.6 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है, तो थोड़ी हमें इसकी लोकेशन हमें समझ लेनी चाहिए। देखो, यहाँ पर बात कर रहा हूँ मैं कामचाटका पेनिनसुला की, तो किस में आता है सर ये? ये आता है रशियन कंट्री के अंदर। ठीक है, तो कंट्री कौन सी है? रशिया। लोकेशन हमने समझ ली, रशिया का जो ईस्ट कोस्ट है वहां पर हमें ये देखने को मिल जाएगा। ठीक है, इसके एक साइड आपको, एक साइड एज इन आपके राइट साइड में आपको ईस्ट साइड के अंदर आपको बेरिंग सी देखने को मिल जाएगा, और जब मैं बात करता हूँ सी ऑफ ऑक्सटोक की, ये आपको वेस्ट साइड में आपको देखने को मिल जाएगा। तो लोकेशन आपको बहुत ध्यान से पता होनी चाहिए। हम बात कर रहे हैं पैसिफिक ओशन की। कोरल आइलैंड्स हम पहले ही समझ चुके हैं, साखालिन के बारे में भी हमने देखा था, और बाकी सारे जो लोकेशन हमें देखनी है ये भी हमने समझ चुके हैं। तो आप नोटिस कर रहे हो पिछले कुछ महीनों से जो हम कहीं ना कहीं ये, अ, प्लेसेस इन न्यूज़ हो गया या कुछ इंपॉर्टेंट होमवर्क वगैरह मैं आपको देता हूँ, वो कितना आपको फायदेमंद आपको देखने को मिल रहा होगा, क्योंकि ये पर्टिकुलर टॉपिक्स हमने कवर कर लिया है, राइट। ये पर्टिकुलर रीजन में आपको टोटल 68 एक्टिव वॉल्केनोज देखने को मिल जाएंगे। अब एक्टिव वॉल्केनोज क्या होते हैं ये भी हमने कल पढ़ा था, ठीक है। तो हर पर्टिकुलर चीज रिलेटेड रहती है। स्ट्रेटो वॉल्केनो के बारे में भी हमने कम, कल समझा था, तो यहाँ पर आपको ये वॉल्केनोज भी देखने को मिल जाएंगे। तो ये जो पर्टिकुलर वॉल्केनो है ना, ठीक है, इसकी प्रोनाउंसिएशन काफ़ी डिफिकल्ट है। तो ये पर्टिकुलर वॉल्केनो हमें यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यूरेशिया का ये हाईएस्ट एक्टिव वॉल्केनो है और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर का ये लार्जेस्ट एक्टिव वॉल्केनो हमें देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा कामचाटका यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का ये पार्ट है। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे जो हमें पता होने चाहिए थे। क्लाइमेट की अगर बात करें तो ऑब्वियसली देखो ये कहाँ पर लाई करता है, ये हमें फार ईस्ट ऑफ रशिया में देखने को मिल जाएगा और काफ़ी नदर्न हेमिस्फीयर में हमें ऊपर वाली साइड देखने को मिलेगा। तो डेफिनेटली यहाँ पे जो वेदर है काफ़ी कोल्ड है, ठीक है, स्नोई विंटर्स देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर हमें कौन सी वेजिटेशन देखने को मिलती है, टुंड्रा। ठीक है, तो ध्यान रखना है टुंड्रा के बारे में, जहाँ पर मॉसेज, लाइकन्स ये हमें देखने को मिल जाते हैं। ठीक है जी, ब्राउन बियर्स भी यहाँ पर अच्छे खासे हमें देखने को मिलते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे। यहाँ पर जो ज़्यादातर लोग हैं वो रशियन हैं, ठीक है, इंडिजिनस कोरिया हो गया, चुकची हो गया, कामचडाल हो गया, ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से पता होनी चाहिए, राइट। तो I hope इसका पिछले एक साल में भी बार बार देखो न्यूज़ में आया था ये पर्टिकुलर पेनिनसुला और अभी वापस से न्यूज़ में आया है, तो डेफिनेटली हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से ये चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब कल के लिए हमारा होमवर्क क्या रहेगा, नथुला के बारे में। अभी देखो न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि एक अवलांच यहाँ पे स्टक किया है, ठीक है, तो आप मुझे इसकी लोकेशन बताओगे कहाँ पर हमें देखने को मिलता है, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स इसके रिगार्डिंग, तो कल हम इसको अच्छे से और भी डिटेल में समझ लेंगे। ठीक है, इसी तरह से पहला होमवर्क तो ये हो गया। साथ में ही आपको कल इन्वायरमेंट का डे है, तो इन्वायरमेंट के ऊपर हम, इन्वायरमेंट का डे एज इन जो हम हर वीक में एक एक क्वेश्चन देखते हैं ना, तो कल इन्वायरमेंट का क्वेश्चन आएगा। तो माइक्रोबीड्स के रिगार्डिंग मैंने आपको क्वेश्चन दिया है, तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे कौन सा ठीक है कौन सा गलत है, राइट। चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ, that is NATO, North Atlantic Treaty Organization. बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखो पिछले एक साल में जैसे जैसे हमने देखा ना रशिया यूक्रेन का क्राइसिस हमें देखने को मिला है, उसके बाद से नेटो बार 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 न्यूज में आ रहा है और अब नेटो का एक्सपेंशन भी हमें देखने को मिल जा रहा है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप नोटिस करो, फिनलैंड को को इंडक्ट कर लिया गया नेटो के अंदर, ठीक है। तो ध्यान रखिए कि नई कंट्री, सबसे नई कंट्री जो नेटो के अंदर आई है वो कौन सी है, दैट इज फिनलैंड। अब ये जो नेटो की हम बात कर रहे हैं, इसको नॉर्थ अटलांटिक अलायंस के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पर हमें टोटल 31 कंट्रीज देखने को मिल जाएंगी। कैसे एस्टेब्लिश हुई थी? Washington treaty of April 1949, right. इसको आप नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी भी बोल सकते हो। तो यहाँ पर यूएस हो गया, कनाडा हो गया, इस तरह से आपको डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज देखने को मिल जाएंगी। कंट्रीज कौन सी है मैं आपको बता देता हूँ। देखो ये पूरी लिस्ट है यहाँ पर 31 कंट्रीज की। आपको 31 की 31 याद नहीं रखना, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट चीजें ध्यान में रख लेनी है, जैसे आपने टर्की को ध्यान में रख लिया, यूके आपको पता ही है, यूएस तो पता ही है, चलो ठीक है। उस तरह से इस तरह से आपको देखना पड़ेगा कौन कौन सी कंट्री। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपको मैं बताता हूँ, जो बाल्टिक कंट्रीज हैं, एस्टोनिया हो गया, ठीक है, लातविया हो गया, लिथुआनिया हो गया, ये 2004 में ज्वाइन करी थी, फिनलैंड ने अभी ज्वाइन किया है, ठीक है। तो इस तरह से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स ध्यान में रखो। 31 कंट्रीज याद करने जाओगे तो नहीं याद कर पाओगे। नॉर्थ मैसेडोनिया, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट था, 2020 में इसको ज्वाइन किया था। तो इस तरह से आपको कुछ पर्टिकुलर कंट्रीज का ध्यान में रखोगे, कहीं ना कहीं एलिमिनेशन में मदद हो जाएगी।
ठीक है। अदरवाइज डिफिकल्टी क्या आती है, इतनी कंट्रीज तो हम याद नहीं कर पाएंगे, बट अगर थोड़ा आइडिया होगा तो कुछ कंट्रीज आप एलिमिनेट कर पाओगे उनकी लोकेशन के हिसाब से। आई बात समझ में? तो इस तरह से आप देख सकते हो। दरअसल में हुआ क्या है ना, देखो अगर आप नोटिस करो तो हम बात अगर करें कोल्ड वॉर के टाइम की, ठीक है, वर्ल्ड हिस्ट्री में हमने अच्छे से पढ़ी हुई है चीज़ें, तो वहां पर जो नेटो और उसकी मेंबर कंट्रीज थी वो वेस्टर्न ब्लॉक को रिप्रेजेंट करती थी, राइट। उसी तरह से हमें देखने को क्या मिला था, वॉर्सा पैक्ट, ठीक है, यूएसएसआर उस टाइम पे होता था ना, उसके साथ ही जो आ, तो मेजरली जो ईस्टर्न ब्लॉक में आ जाती थी, तो दोनों काफी अपोज थी, काफी जैसे फॉर एग्जांपल आर्म्स रेस हो गया, न्यूक्लियर रेस हो गया, ये सारी हमें इनके बीच में देखने को मिली थी। तो काफी मेजर यहाँ पे कोल्ड वॉर के टाइम पे काफी मेजर इश्यूज हमें यहाँ पे देखने को मिले थे। जो नेटो के हेडक्वार्टर्स हैं हमें ब्रसेल्स बेल्जियम के अंदर देखने को मिल जाएंगे, राइट। एक इंपॉर्टेंट चीज इनकी है one for all and all for one. कहने का मीनिंग क्या कि जितने भी एक तरह से मेंबर्स हैं ना यहाँ पे, वो सभी एक दूसरे की सिक्योरिटी और फ्रीडम के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा आर्टिकल 5, यही सबसे इंपॉर्टेंट है। कहने का मीनिंग क्या, ये वाली लाइन, अगर कोई एक भी नेटो मेंबर के ऊपर अटैक होता है ऐसा माना जाएगा कि सभी के ऊपर अटैक है। कहने का मीनिंग क्या, one for all, all for one. आई बात समझ में? एक के ऊपर अटैक हुआ इसका मतलब सारी की सारी नेटो कंट्रीज के ऊपर अटैक हुआ है। तो कहने का मीनिंग क्या, जैसे मान लो कि जर्मनी के ऊपर अटैक हुआ तो इसका मतलब क्या होगा कि यूएसए भी उसके बचाव के लिए वापस खड़ा होगा। तो इस तरह से नेटो का सबसे इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल यही था आर्टिकल 5, जो कि इतना इंपॉर्टेंट बन जाता था, नेटो को इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग कर देता है। आई बात समझ में? I hope आप नेटो के बारे में अच्छे से समझ गए होंगे। अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, that is world energy transition outlook report. अब सर ये क्या है? देखो पहली बात तो ये समझो कि जब ही हम बात करते हैं किसी रिपोर्ट की तो एक इंपॉर्टेंट चीज होती है कि आखिर उसको रिलीज कौन कर रहा है। तो इसको रिलीज करा गया है I R E N A के द्वारा। What is this? International renewable energy agency ने इस पर्टिकुलर रिपोर्ट को रिलीज किया है, वर्ल्ड एनर्जी ट्रांजिशन आउटलुक। अब खुद देखो ना, आज के टाइम पर या पिछले टाइम्स के अंदर भी हमने डिपेंडेंस किसके ऊपर थी, फॉसिल फ्यूल्स के ऊपर, फॉसिल बेस्ड जो भी सिस्टम्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम शिफ्ट किसके ऊपर करना चाहते हैं, रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर। कहने का मीनिंग क्या, आपका ऑयल हो गया, नेचुरल गैस, कोल, यहाँ से हम शिफ्ट करना चाहते हैं विंड, सोलर या लिथियम आयन बैटरीज के ऊपर। तो एक ट्रांजिशन है ना, तो दरअसल में ट्रांजिशन का मीनिंग यही है, एनर्जी ट्रांजिशन की तरफ हम मूव कर रहे हैं ना, कैसे कैसे कर पा रहे हैं, नहीं कर पा रहे, क्या इश्यूज आ रहे हैं, ये सारी बातें आप जानते हो। हमने देखो पेरिस क्लाइमेट के अंदर कहीं ना कहीं डिस्कस किया हुआ है कि 2 डिग्री से हम कम रखने की कोशिश करेंगे और थोड़ा एम्बिशियस टारगेट भी हमारा 1.5 डिग्री का, राइट। तो यहाँ पर इस पर्टिकुलर रिपोर्ट ने, that is जो इंटरनेशनल रिन्यूएबल एनर्जी एजेंसी ने रिपोर्ट दी है, उसने बोला है कि हम ऑफ ट्रैक हैं। जो 1.5 डिग्री का कहीं ना कहीं हम सोच रहे हैं ना कि हम उसके, आ, उसको अचीव करने की कोशिश करेंगे उसको, तो काफी मुश्किल है। अगर आप नोटिस करो तो आज के टाइम पर 3000 गीगावाट हमारे पास नियरली है, इसको हमें 2030 तक नियरली 10000 गीगावाट तक लेके जाना पड़ेगा। ये जो हम बात करें ना रिन्यूएबल एनर्जी की, इसका जो डिप्लॉयमेंट है अभी सिर्फ 3000 गीगावाट देखने को मिल रहा है, इसको 10000 गीगावाट लेके आना पड़ेगा अगले सात सात, सात सालों के अंदर, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या, हर साल 1000 गीगावाट लेके आओ तब जाके कुछ हो पाएगा, ठीक है, जो कि बहुत ज्यादा मुश्किल लग रहा है। पब्लिक सेक्टर इंटरवेंशन चाहिए ताकि एक तरह से इन्वेस्टमेंट आ पाए, ठीक है। जो रिच कंट्रीज हैं कहीं ना कहीं उनका रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे काफी ज्यादा बनती है। ग्लोबल इन्वेस्टमेंट ने 2022 के अंदर रिकॉर्ड इन्वेस्टमेंट हुई 1.3 ट्रिलियन, जो कि एक अच्छी चीज़ है, बट डेफिनेटली आने वाले टाइम्स के अंदर हमें बहुत ज़्यादा इसको इंक्रीज करना है, ठीक है, नियरली पाँच ट्रिलियन डॉलर करना है अगर हमें डेढ़ डिग्री सेल्सियस का कहीं ना कहीं पाथवे की तरफ चलना है। तो I hope आप समझ पाए होंगे कि इन्वायरमेंट के अंदर हम मेंस के अंदर भी इसको कोट कर सकते हैं। यहाँ पर थोड़ा I R E N A के द्वारा बारे में देख लेते हैं, इंटरनेशनल रिन्यूएबल एनर्जी एजेंसी के बारे में। तो पहली बात तो ये, ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। कई बार ना यूपीएससी आपसे पूछ लेता कि ये नॉन गवर्नमेंटल है, तो नहीं बोलना आपने, नहीं, ये क्या है, इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि हेल्प करती है एक तरह से कंट्रीज को सपोर्ट करती है कि कैसे आप सस्टेनेबल एनर्जी की तरफ एक तरह से ट्रांजिशन कर पाओ। जो अभी आप फॉसिल के ऊपर इतना डिपेंडेंट हो, वहां से रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज की तरफ कैसे मूव करना है उसके अंदर हेल्प करती है। फाउंड कहाँ हुई थी? बॉन जर्मनी के अंदर 26 जनवरी 2009 को, ठीक है। इंडिया भी तभी इसका मेंबर बन गया था 2009 के अंदर ही। हेडक्वार्टर्स हमें देखने को मिलेंगे अबू धाबी यूएई के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर अभी करंटली 167 कंट्रीज और साथ साथ यूरोपियन यूनियन इसका मेंबर है और यूएन ऑब्जर्वर भी ये है। तो I hope ये भी आप world energy transition outlook report के बारे में समझ गए होंगे। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है international conference on human wildlife conflict and coexistence. देखो हो क्या रहा है ना, अगर आप नोटिस करो बहुत जगह पे जो हैबिटेट है ना वो फ्रेगमेंट हो रहा है। कई बार हैबिटेट जो हमारे एनिमल्स का होता है उसका डिस्ट्रक्शन हो रहा है। आप देखते हो जंगल वगैरह काटते जा रहे हैं, तो उससे होता क्या है, ह्यूमन और वाइल्ड लाइफ के बीच में कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिल जाता है। कई बार नोटिस नहीं करते कि भैया जो हाथी है वो ह्यूमन हैबिटेट्स के अंदर आ गया, ठीक है। कई बार जो लेपर्ड वगैरह हो गया, आजकल गुड़गांव वगैरह में केसेस सुनने को मिल जाते हैं इस तरह के। तो ये क्यों हो रहे हैं? ये इसीलिए तो हो रहे हैं, कहीं ना कहीं हमने इनका हैबिटेट डिस्ट्रॉय कर दिया है, इनका हैबिटेट कहीं ना कहीं फ्रेगमेंट हो गया है। तो इस तरह की चीज़ों को कैसे हम टैकल कर सकते हैं, जो ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट बढ़ रहे हैं इनको हम कैसे आपस में मैनेज कर सकते हैं, ये सभी बातें यहाँ पे इसके रिगार्डिंग एक हुई है कॉन्फ्रेंस। कहाँ पर हुई है कॉन्फ्रेंस? यूनाइटेड किंगडम ऑक्सफोर्ड के अंदर, राइट। तो यहाँ पे हुआ क्या इस कॉन्फ्रेंस के अंतर्गत कि कैसे ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट को हम टैकल करें, कैसे कोलेबोरेशन लेके आए between various sectors and disciplines, ये यहाँ पे बात करी गई है। देखो बहुत सारी यहाँ पे हमें अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन के रिप्रेजेंटेटिव देखने को मिलेंगे, अलग अलग कंट्रीज, गवर्नमेंट्स।
ठीक है, इनके द्वारा यहाँ पे पार्टिसिपेशन हुआ ताकि हम इसके रिगार्डिंग ना कुछ डिस्कशंस देखें। तो छह कॉन्टिनेंट से और सेवेंटी कंट्री से यहाँ पे हमें अलग अलग रिप्रेजेंटेटिव देखने को मिले थे। अगर देखो कि इस पर्टिकुलर कॉन्फ्रेंस को ऑर्गेनाइज किसके द्वारा कराया गया, तो ये ऑर्गेनाइज करवाया गया था, पहला तो हो गया आईयूसीएन, इसके साथ ही आप जानते हो एफएओ एंड साथ में ही यूएनडीपी, और और भी थे पर मेजर ये तीन है, ठीक है, International Union for Conservation of Nature, Food and Agriculture Organization और साथ ही साथ United Nation Development Programme, plus इसमें साथ में और भी थे पर मेजर यहीं पे ये तीन ऑर्गेनाइजर्स हमें देखने को मिल जाते हैं। तो क्या क्या काम क्या था? काम यही था देखो कि कैसे ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट के जो इश्यूज हैं हम उसको समझें, उसके लिए कैसे हम कोलैबोरेट कर सकते हैं, क्या सोल्यूशंस लेकर आए जा सकते हैं, ये सारी बातें, ठीक है ना। और ऐसा भी था कि हम एक्सपर्ट्स हम देखें अलग अलग फील्ड से, ठीक है, कॉन्फ्लिक्ट एनालिसिस से, साइकोलॉजी से, ये सारे अलग अलग अपने व्यू पॉइंट्स बताएंगे और उसके बेसिस पे हम एक प्रॉपर सोल्यूशन लेकर आ पाएंगे। तो आपस में पीयर टू पीयर लर्निंग को इंक्रीज करना, आपस में कोलैबोरेशन को इंक्रीज करना, यही यहाँ पर सारे फोकस थे। और क्योंकि यहाँ पे देखो पार्टिसिपेशन हमारा एनिमल बिहेवियर के लोगों के है, पीस बिल्डिंग हो गया, इकोनॉमिक्स, एंथ्रोपोलॉजी, हर तरह के लोग यहाँ पे थे ना, तो अलग अलग इंटरडिसिप्लिनरी हमारे यहाँ पे अप्रोचेस देखने को मिली हैं, ठीक है, ताकि एक इसको एक ग्लोबल प्रायोरिटी बनाया जा पाए। हमारे जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं हमें 2030 तक अचीव करने हैं, वो कैसे अचीव करें, बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन की तरफ हम जो एफर्ट्स लेके आ रहे हैं उसको कैसे हम कहीं ना कहीं और इंप्रूव कर पाए, ये सारी बातें यहाँ पर करी गई, ठीक है। अगर आप नोटिस करोगे कि अभी ना जो आप जानते हो UNCBD, that is Convention on Biological Diversity, right, इसकी हुई थी कॉप 15, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 15 हुई थी, उसका नाम क्या था, कुनमिंग मॉन्ट्रियल ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमें देखने को मिली थी जिसका नाम था कुनमिंग मॉन्ट्रियल। तो इस particular Kunming Kunming Montreal global biodiversity framework के अंतर्गत जो टारगेट फोर था वहां पर भी हमने इसकी बात करी थी। तो कहने का पॉइंट क्या, ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट काफी ज्यादा न्यूज में है, इस वजह से डेफिनेटली हमारे एग्जाम के लिए ये चीज इंपॉर्टेंट बन जाती है। इवन देखो मेंस के अंदर भी ना जीएस पेपर थ्री के अंदर क्वेश्चन पूछा जा सकता है ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट के बारे में, क्योंकि देखो अभी थोड़े टाइम पहले I think Kerala के अंदर कुछ न्यूज देखने को मिली थी, वहाँ एलिफेंट को एक मार दिया गया था। इस तरह से बार बार ना न्यूज आती रहती है। एंड इवन अगर आप बात करो ना जैसे कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की, तो ये भी कुछ हद तक ना एक तरह की जूनोटिक डिजीज ही है, ठीक है ना। तो इस जूनोटिक डिजीज जैसे जैसे ह्यूमंस में जो फैल रही हैं उसके पीछे का एक तरह से कारण यही है कि हमने इनके हैबिटेट को डिस्ट्रक्ट कर दिया, उनके हैबिटेट को फ्रेगमेंट कर दिया है, एंड उस वजह से ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट बढ़ते के बढ़ते हुए हमें देखने को मिल जाते हैं, राइट। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, that is Einstein tile. अब देखो ये जो पर्टिकुलर टॉपिक है ना थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स टॉपिक है, ठीक है। और एक बात मैं आपको छोटी सी चीज बताऊं कि जब भी टॉपिक बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स होता है ना तो यूपीएससी उससे ज्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं पूछती। मैं समझाता हूं कैसे, कि अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन थोड़े देखे होंगे ना तो आप इस बात को रियलाइज करे होंगे कि हाँ, जब ऐसे कोई नई डिस्कवरी होती है ना तो सिर्फ यूपीएससी उसके आ, बहुत ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाती कि हाँ एग्जैक्टली हुआ क्या इसके अंदर, बस ओवरऑल एक बेसिक आइडिया होना चाहिए जो आपको हेल्प कर जाएगा। देखो अगर आप नोटिस करो, जैसे मैं आपको पूछूँ कि आपके जैसे एक एग्जाम एग्जाम्पल समझते हैं, अगर मान लो कि एक कोई टाइल है और वो सेम शेप की है, ठीक है, और मैं आपको बोलता हूँ कि आपको बाथरूम फ्लोर के अंदर आपको ये टाइल लगानी है, तो आप ठीक है आप बोलोगे कि सर हम रेक्टेंगल फॉर्म के अंदर लगा देंगे, ठीक है ना, और मैं आपको बोलूँ कि कोई गैप्स या ओवरलैप नहीं होना चाहिए, तो आप सोच रहे होंगे हाँ सर हमारे बाथरूम में लगे हुए हैं, ठीक है, स्क्वायर या रेक्टेंगल इस तरह की, ठीक है ना। तो उससे क्या होगा ना, ये पैटर्न तो रिपीट हो गया ना, आप नोटिस कर रहे हो, आपने ये चीज कर दी बिना किसी गैप के, बिना किसी ओवरलैप के, पर वो क्या हुआ, पर पैटर्न यहाँ पे रिपीट हो गया, क्योंकि ये देखो पहले ये टाइल लगी फिर दूसरी टाइल लगी, ये तो पैटर्न रिपीट होने लग गया इस तरह से, या जैसे भी आप कहीं ना कहीं ऐसे सोच रहे हो वो भी पैटर्न रिपीट हो गया है। तो यहाँ पर जब हम बात करें आइंस्टाइन टाइल की, यहाँ पर आपका इन्फिनाइट बड़ा बाथरूम है, ठीक है, उसमें एक ही टाइप की आपको टाइल लगा रहे हो आप, ठीक है, एक ही मतलब टाइल लगा रहे हो आप, मतलब टाइल्स को यूज कर रहे हो सिमिलर, अ, उसकी, पर वहां पर आप कभी उसको रिपीट, वो पैटर्न जो है ना वो कभी रिपीट नहीं हो रहा। आई बात समझ में? तो इस तरह का ना एक आइंस्टाइन टाइल बोली गई है। कहने का मीनिंग क्या है, यहाँ देखो ये एक तरह के काइट फॉर्मेशन है, जैसे ये देखो, ठीक है, जैसे कोई भी देख लो, ये एक तरह की काइट फॉर्मेशन है। अब इनको इस तरह से यहाँ पे अरेंज किया गया है ना कि इन्फिनाइट टाइम्स तक इसको आप बनाते जाओ, बनाते जाओ, बनाते जाओ, ये पैटर्न अपने आप में कभी रिपीट नहीं होगा। इसी को बोलते हैं क्या, आइंस्टाइन टाइल। सिंपल शब्दों में यही मीनिंग है इसका, ठीक है। बाकी डिटेल तो डेफिनेटली मैं आपको पढ़ाऊंगा ही, पर अगर सिंपल एक वर्ड में मीनिंग समझना है तो इसी का मीनिंग है कि पूरी स्पेस को आपने फिल कर दिया बिना कभी रिपीट किए, ठीक है। It is a kind of tile which is capable of filling the entire space without ever repeating. अभी तक हम इसको मान के चल रहे थे कि ये सिर्फ थ्योरेटिकली होती है, कि ऐसा सिर्फ थ्योरी में है कि ऐसी कोई टाइल होती होगी जो कभी रिपीट नहीं होती, ठीक है ना, अ, मतलब उसका पैटर्न कभी रिपीट नहीं होता। पर अब क्या कर दिया है, एक चार साइंटिस्ट के ग्रुप ने ना एक नई शेप को डिस्कवर कर दिया है जिसमें तेरह साइड्स हैं और इसी का नाम क्या है, the hat. ये नाम भी आपको ध्यान रखना है, the hat, ठीक है, बहुत ही फेमस ये नाम हुआ है, ठीक है। तो पहली ऐसी टाइल है जिसको देखा गया है जो पूरे प्लेन को कवर कर सकती है बिना किसी ओवरलैपिंग के, कोई गैप नहीं होगा और कोई पैटर्न यहाँ पे रिपीट नहीं होगा, ठीक है। बस इतना ध्यान में रख लिया ना तो ये क्वेश्चन इस, इस, इससे हो जाएगा, ठीक है। बाकी तो थोड़ा मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ, बट इतना भी कर लोगे ना तो आपका क्वेश्चन अगर आएगा यूपीएससी में, you will be able to do it, ठीक है। ए पीरियोडिक मोनोटाइल हमें देखने को मिलती है, मीनिंग क्या है सर इसका? ए पीरियोडिक मैंने बताया ना, एक तरह से वो रिपीट नहीं होती। अब एक चीज और छोटी सी चीज समझो, आप लोगों को लग रहा होगा कि सर ये आइंस्टाइन का मतलब एल्बर्ट आइंस्टाइन होगा, बट ऐसा यहाँ पर नहीं है, ठीक है ना। आइंस्टाइन दरअसल में ना एक जर्मन वर्ड है जिसका मतलब होता है वन स्टोन। अब क्योंकि ये जो पर्टिकुलर टाइम है एक सिंगल स्टोन से बनी है, इस वजह से इसका नाम रखा गया है आइंस्टाइन टाइल। ध्यान रखना एल्बर्ट आइंस्टाइन से इसका कोई भी जिक्र यहाँ पे नहीं है, ठीक है ना। ए पीरियोडिक हमने समझ लिया बिना किसी रेपिटेशन के, और मैंने आपको एग्जाम्पल भी समझा दिया। इसके एप्लीकेशन क्या हो सकते हैं, देखो एप्लीकेशन एक तो हो सकता है कि हमें ना क्वासी क्रिस्टल्स जो होते हैं उनको समझने में थोड़ी आसानी हो, ठीक है ना। क्वासी क्रिस्टल्स क्या होते हैं, ऐसे स्ट्रक्चर्स जहाँ पे कहीं ना कहीं एटम्स ऑर्डर वे में तो होते हैं पर उनका पैटर्न रिपीट नहीं होता। तो क्वासी स्ट्रक्चर को समझने के अंदर हेल्प करेगा हमारे फिजिसिस्ट की, केमिस्ट की। साथ में ही इनोवेटिव आर्ट भी आप देख सकते हो, ठीक है। आप अपने देखो कितना इनोवेटिव लगेगा कि कोई पैटर्न ही रिपीट नहीं हो रहा, राइट। तो ये इस तरह से आप नोटिस कर सकते हो, काफी ज्यादा इसके एप्लीकेशंस है। अब अगर हम थोड़ा हिस्ट्री की बात करें ना, तो नाइनटीन सेवेंटीज के अंदर एक नोबेल प्राइज विनिंग फिजिसिस्ट हैं रोजर पेनरोज, इन्होंने भी एक सेट फाइंड किया था दो टाइल्स का, ठीक है, जिनको हम अरेंज कर सकते थे नॉन रिपीटिंग पैटर्न के अंदर, इन्फिनाइट तक जिसको जाता था, उसका नाम क्या था, पेनरोज टाइलिंग। इसको भी आप ध्यान में रखिएगा, जो आज के टाइम पर काफी सारे दुनिया के आर्टवर्क्स में यूज भी किया जाता है, ठीक है। इजी टॉपिक था, ठीक है, थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो सकता है, बट हमने जितना हमारे यूपीएससी के लिए रेलेवेंट था वो हमने अच्छे से समझ लिया, राइट। अब देख लेते हैं कल जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैंने आपको दिया था ट्वेंटी सेवनटीन का, यहाँ पर मैंने आपसे पूछा था तीस्ता रिवर के रिगार्डिंग कौन कौन सी स्टेटमेंट्स हमें करेक्ट देखने को मिल जाती हैं। देखो इस तरह की ना कई बार ना हमें सारी स्टेटमेंट्स नहीं पता होती, ठीक है। हो सकता है तीन स्टेटमेंट यहाँ पे दी हैं, हो सकता है तीनों के तीनों किसी को ना पता हो, पर एक आधी तो डेफिनेटली पता होती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आप तीस्ता रिवर जो डिस्प्यूट है उसको अगर थोड़ा बहुत फॉलो कर रहे होंगे तो आपको थोड़ा बहुत ट्रेजेक्टरी पता होगी कि तीस्ता रिवर कहाँ से जाती है, कैसे फ्लो करती है, कहाँ पर जाकर ये अकॉर्डिंगली होती है। तो यहाँ पर अगर आप नोटिस करो तो ये रही तीस्ता रिवर, ठीक है। मुझे पता है थोड़ा सा मैप में आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर देखो एक बात नोटिस करो, यहाँ पर स्टेटमेंट थ्री क्या कह रही है, river Teesta flows into Bay of Bengal on the border of India and Bangladesh. कहने का मीनिंग क्या, क्या ये कहने का मीनिंग ये है कि तीस्ता रिवर डायरेक्टली फ्लो करती है बे ऑफ बंगाल के अंदर इंडिया और बांग्लादेश के बॉर्डर के ऊपर। क्या ऐसा होता है? The answer is a clear no. देखो ये देखो ना, यहाँ पर हुआ क्या है दरअसल में, ये तीस्ता रिवर चल रही थी, ये ब्रह्मपुत्रा में जाके आगे मर्ज हो गई है, तो तीस्ता रिवर थोड़ी ना मतलब जाके उसमें फ्लो करती है बे ऑफ बंगाल के अंदर, राइट। तो अगर आपको इतना भी आइडिया होता तो आप स्टेटमेंट थ्री को तुरंत मार्क कर देते कि भैया ये तो स्टेटमेंट गलत है। आई बात समझ में? तो तीसरा स्टेटमेंट जैसे ही आप गलत करोगे आपको आपका आंसर मिल गया ऑप्शन नंबर बी टू ओनली। तो मैं कहने का मेरा पॉइंट था स्टेटमेंट वन और टू हो सकता है थोड़ी डिफिकल्ट हो, शायद आपको इसके बारे में उतना आइडिया ना हो, पर स्टेटमेंट थ्री के बारे में तो डेफिनेटली आइडिया होगा ही होगा, ठीक है। तीस्ता रिवर का फिर भी मैं आपको सोर्स बताता हूँ। देखो तीस्ता रिवर का जो सोर्स है ना वो है पहाउनडी ग्लेशियर, ठीक है, P A H U N R I, ये पर्टिकुलर जो ग्लेशियर है ये हमें देखने को मिलता है, ये पर्टिकुलर ग्लेशियर से यहाँ पे इसका सोर्स है। तो ब्रह्मपुत्रा का क्या है आप मुझे बताओ नीचे कमेंट्स में, ठीक है। बहुत ईजी है कि ब्रह्मपुत्रा का क्या सोर्स है, और ध्यान रखना इनका सोर्स सेम नहीं है, ये देख भी सकते हो यहाँ पे, ठीक है। तीस्ता रिवर तो यहाँ पे हमें सिक्किम से स्टार्ट होती है देखने को मिलती है ना, ब्रह्मपुत्र तो यहाँ से आ रही है पीछे से, ठीक है ना। तो फर्क है दोनों के सोर्स के अंदर, ठीक है। तो ये हमने समझ लिया, ठीक है ना। और सिक्किम के थ्रू फ्लो करती है ये भी हमने देख लिया, ठीक है। और जो रिवर रंगीत है ना वो एक्चुअल में इसका सिक्किम के अंदर अंदर ही ओरिजिनेट होती है और वो तीस्ता की ट्रिब्यूटरी है। तो सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पे डेफिनेटली ट्रू है, फर्स्ट और थर्ड यहाँ पे गलत थी। पर आपने नोटिस किया कि कैसे एलिमिनेशन टेक्निक को आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। तीनों स्टेटमेंट्स का आइडिया नहीं भी होता है कई बार, पर तब भी हम आंसर तक अपने पहुँच सकते हैं, जैसा कि इस केस में हम पहुँच गए। तो आंसर क्या बना, option number B two only, correct है जी, ठीक है। अब मैं पाँच क्वेश्चन दे रहा हूँ आपको, इन पाँचों क्वेश्चंस का आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे कौन सा ट्रू है कौन सा फॉल्स है, फिर कल हम इनका आंसर अकॉर्डिंगली डिस्कस कर लेंगे।
कल जो मैंने आपको पांच क्वेश्चन दिए थे, क्विकली आपको मैं उनका एक बार आंसर बता देता हूँ। पहला है डायल अप कनेक्शन के बारे में, तो क्या यहाँ पर जो मैक्सिमम ट्रांसफर स्पीड है वो 256 बताया था मैंने? Answer is no, it was 56 kilobits per second. ठीक है, पता नहीं क्यों काफी सारे लोगों ने इसको ट्रू मार्क कर दिया है, पर ये एक्चुअल में स्टेटमेंट यहाँ पे फॉल्स है। ठीक है, तो ये बात समझ गए। ठीक है, कोप इंडिया एक्सरसाइज, क्या ये इंडिया और फ्रांस के बीच की एक बायलैटरल एक्सरसाइज है? सर ये भी फॉल्स है। सर ये क्यों फॉल्स है? देखो ये बायलैटरल एक्सरसाइज थी किसके बीच में? इंडियन एयरफोर्स और साथ ही साथ जो यूएस एयरफोर्स की, ठीक है, दोनों के बीच में थी। सर कहाँ पे हुई थी? ये है वेस्ट बंगाल में, ठीक है, कलाई कुंडा एयरबेस जो है ना वहां पर। और यहाँ पर एक बात और नोटिस करना, जो जापान था वो जापान एज एन ऑब्जर्वर यहाँ पे है, राइट। तीसरा स्टेटमेंट काबनी रिजर्वायर, ये तो हमने डिस्कस किया कल, नागरहोल और बांदीपुर नेशनल पार्क इनके बीच को सेपरेट करता है, ये बात बिल्कुल ठीक है, तो ये थर्ड स्टेटमेंट हमारा ट्रू हो जाएगा। माउंट किलिमांजारो, देखो ये पर्टिकुलर स्टेटमेंट भी बहुत सारे लोगों ने ट्रू मार्क कर दिया है। एक्चुअल में हो क्या रहा है ना, शायद आप थोड़ा जल्दबाजी में स्टेटमेंट पूरा अच्छे से पढ़ नहीं रहे हो। देखो यहाँ पे लिखा क्या, Asia tallest mountain and world's largest free standing mountain. अब यहाँ पर ना देखो अफ्रीका नहीं लिखा, यहाँ एशिया लिखा है, तो ये स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है। ये अफ्रीका की टॉलेस्ट माउंटेन है ना कि एशिया की। शायद जल्दबाजी में पढ़ने के चक्कर में ना क्या हुआ है, आपने यहाँ पे मिस कर गए हो, ठीक है। तो ध्यान रखना है यहाँ पे एग्जाम में भी कई बार ना जल्दबाजी में ऐसी हम गलतियां कर जाते हैं, तो एग्जाम में ये गलतियां हमें नहीं करनी है। क्लियर है? लास्टली पोसाइडन टॉर्पीडो, क्या ये Russian nuclear powered autonomous torpedo है? सर ये बात बिल्कुल ट्रू है, ठीक है ना। तो ये हमने कल अच्छे से देखा भी था। तो ये हो गए कल के जो पांचों क्वेश्चन जो हमने आपके साथ डिस्कस किए हैं। इसी तरह से इन पर्टिकुलर पांचों क्वेश्चंस का प्लस साथ ही साथ जो एनवायरनमेंट का रिगार्डिंग माइक्रोबीड्स मैंने क्वेश्चन दिया है एंड नाथुला के बारे में भी नीचे आप कमेंट सेक्शन में बताओगे कौन सा आंसर ठीक है कौन सा गलत है। फिर इन सभी पर्टिकुलर टॉपिक्स को हम अकॉर्डिंगली कल डिस्कस कर लेंगे ताकि आपके अच्छे से रिवीजन भी हो जाए एंड कहीं ना कहीं आप, आप एग्जाम के लिए रेडी भी होते रहो। ठीक है फ्रेंड्स, इसके साथ ही अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel only IAS nothing else पे जाके इसकी पीडीएफ को एक्सेस कर सकते हो एंड अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। ठीक है, तो friends this it for this video. इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्ड वर्क करते रहिए। Good bye and good luck.